सर, मैं तो यही कहूँगा, दो लाइन के जवाब है कि न्याय की जीत हुई है।
हम्म
हाँ, मैं इससे ज़्यादा क्या बोलूँ। जो जितना दिन का इनका कष्ट लिखा हुआ था इन्होंने, अब ये तो वही बता पाएंगे, लेकिन हमें विश्वास था न्यायपालिका पे कि हमें ज़रूर जीत मिलेगी, क्योंकि हम इनोसेंट थे और हैं।
हम्म
अभी इनिशियल स्टेज है, बेल आउट हो गए, वो फैमिली के साथ तो अपने जाएंगे। 27 तारीख से वो जेसी और पीसी में थे, तो वो फीलिंग तो वही बता पाएंगे, लेकिन मुझे न्यायपालिका पर पूरा भरोसा, क्योंकि हम बार और बेंच में हम रहते हैं, हमें विश्वास था कि सच्चाई की जीत होगी और वही हुई आज।
हम्म हम्म
अल्टीमेटली उनकी रिहाई हो गई। मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ, एज ए लीगल फील्ड से हूँ और लॉयर के हैसियत से।
कंडीशंस क्या क्या इनकी रखी गई हैं बेल के टाइम पे, अगर कुछ बताना चाहें?
कंडीशंस तो देखिए वो नॉर्मल कंडीशंस ही होता है, और बेल ऑर्डर सेशन जज का बेल था और उसमें बेल ऑर्डर में यही कंडीशंस होता है कि आप विटनेस को हैम्पर और ये नहीं करेंगे।
हम्म
आप लोगों के लिए इंस्ट्रक्शंस था कि मीडिया से बिल्कुल बात नहीं करनी है, जो शायद उन्होंने ना की होगी, मुझे नहीं पता, मैं था ही साथ में।
हम्म
एक्चुअली मुझे एक सिंपैथी था ऐसे लोगों से, इसलिए मैं आ गया। मेरा फर्स्ट टाइम है कि मैं जेल विजिट में, ऐसे तो हम क्लाइंट से मीटिंग के लिए जेल आते रहते हैं, लेकिन रिलीज के टाइम पर फर्स्ट टाइम अपने 17 साल के कैरियर में मैं तिहाड़ आया हूँ ऐसे मौके पर। तो
आगे का क्या रहने वाला है, आगे क्या स्ट्रेटजी है?
आगे का ये है कि मैं तो उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ये हूँ जिनके वो तीन पुत्र पुत्रियाँ, होनहार पुत्र पुत्रियाँ, जो हम ये कह सकते हैं कि IAS IPS के बच्चे होने वाले होनहार बच्चे थे, भविष्य थे हमारे, उज्जवल भविष्य थे, वो चले गए। और उसमें किसका दोष है किसका नहीं दोष है, ये तो आने वाले कुछ चंद दिनों में पता चल जाएगा हमको कि अल्टीमेटली असली कल्प्रेट कौन है। तो हमारी रणनीति तो कुछ नहीं है, हमें तो बेल आउट कराना था, हमारा तो ये काम आज ये है, कल दूसरे क्लाइंट हो गए, परसों तीसरे होंगे, लेकिन हमें इस केस के संदर्भ में आगे कुछ नहीं करना। एक हमारे जो वहाँ पर प्रिजर्व कराने का वो था, आज हमने एप्लीकेशन जो मूव की थी सेक्शन 94 BNS ने जो नया एक्ट है उसके तहत मैंने मूव कर दिया है। IO साहब का रिपोर्ट आएगा उसमें 7 को, अल्टीमेटली उनको भी करना चाहिए और करेंगे ही, क्योंकि हमें ये देखना है कि उस दिन, घटना के दिन 1 घंटा पहले और आधे घंटे बाद तक कि क्या माहौल रहा, पानी का फ्लो और ये जो देखना चाहते हैं वो तो IO police विभाग अपना देखेगी, लेकिन हमने उसको प्रिजर्व कराया है उस जगह का अपना सीसीटीवी फुटेज का, वो एप्लीकेशन एक पेंडिंग है। 7 तारीख को उसका क्या आउटकम आएगा हम आपको बता देंगे अगर आप होंगे तो।
नाम बता दीजिए और आप इनके।
हाँ, मैं राजेंद्र कुमार त्रिपाठी एडवोकेट और मनुज कथुरिया का मैं एडवोकेट हूँ और मैं 30 हजारी में प्रैक्टिस करता हूँ और दिल्ली के विभिन्न न्यायालयों में और हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करता हूँ। मुझे न्याय पर पूरा विश्वास है और न्याय की जीत हुई है, मैं यही कह सकता हूँ। और आप लोगों की बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने इतनी रात तक हमारा मैंने यहाँ पर वेट किए और अल्टीमेटली जो हुआ आपके सामने। Thank you very much.